नमस्कार दोस्तों, मैं Ritesh mission online academy platform पे आप लोग को स्वागत करता हूं। दोस्तों आज क्लास जो है डेमो क्लास नंबर टू है, ठीक है, जिससे इससे पहले भी जो है एक क्लास हो चुका है जिसमें कि डेमो क्लास था, उसमें हम बात किए थे क्वेश्चन नंबर एक से लेकर दस तक, ठीक है। और आज जो है हम इसमें बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह से, ठीक है। और ये जो है क्लास नंबर टू जो है ये डेमो क्लास है और टोटल जो है आपको पांच डेमो क्लास मिलेगा, जिसमें कि ये दूसरा डेमो क्लास है। उसके बाद जो है डेमो क्लास के बाद जो है आपको बैच जो स्टार्ट होगा, यानी कि जो टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो होगा नंबर सिस्टम, ठीक है। यानी कि नंबर सिस्टम से जो है इसमें आप लोग को पढ़ाया जाएगा बिल्कुल बेसिक से। अगर आप अभी तक जो है एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किए हैं तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और इस बैच को जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। यदि आपको प्ले स्टोर पे अगर एप्लीकेशन नहीं मिलता है तो आपको जो डिस्प्ले पे जो नंबर शो कर रहा है, ठीक है, दो नंबर में से किसी भी नंबर से जो है आप संपर्क करके आप जो है इस एप्लीकेशन का लिंक आप मंगवा लेंगे और मंगवाने के बाद जो है आप इस बैच को जल्दी से जल्दी आप परचेज कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये क्लास। सबसे पहले इसमें देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर जो है ये ग्यारह और ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है ये किस चैप्टर का है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर देखेंगे तो ये जो चैप्टर, ये जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो है ये टाइम स्पीड डिस्टेंस का है। किस चैप्टर का है ये? तो ये जो है इस चैप्टर का क्या नाम है, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, ठीक है। यानी टाइम स्पीड एंड जो है डिस्टेंस, यानी कि चाल समय और दूरी, ठीक है। यानी कि चाल समय दूरी, यानी समय चाल दूरी का ये कॉन्सेप्ट, मतलब ये चैप्टर का क्वेश्चन है। इसमें देखेंगे कुछ, इसमें पहले हम जो है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का जो है कॉन्सेप्ट के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्या है इसके बारे में हम देखते हैं कि सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस यानी कि समय चाल और दूरी। आप जानते हैं कि डिस्टेंस बराबर जो होता है वो क्या होता है, स्पीड इंटू क्या होता है, ये टाइम होता है। क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो है डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। तो यानी दूरी बराबर होता है चाल गुने क्या समय। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट ये ध्यान देना है कि आपको जो है क्या करता है कि कभी कभी क्या करता है कि डिस्टेंस कांस्टेंट कर देता है, ठीक है। अगर हम कहें इसमें कि जब डिस्टेंस अगर कांस्टेंट हो, डिस्टेंस जब अगर कांस्टेंट किया हुआ है, यानी कि दूरी जो है समान अगर कर दिया, समान का मतलब क्या, जैसे दो व्यक्ति है, ए है और बी है, अगर ए जो है 50 किलोमीटर जा रहा है और बी भी जो है 50 किलोमीटर ही जा रहा है, तो दोनों का क्या हो जाएगा, डिस्टेंस सेम हो जाएगा, वही होता है कांस्टेंट, ठीक है। जब डिस्टेंस अगर कांस्टेंट होता है तो स्पीड जो होता है ना, ठीक है, तो स्पीड जो होता है वो टाइम का इन्वर्स होता है। स्पीड क्या होता है, ये टाइम का इन्वर्स होता है। जैसे अगर हम देखेंगे यहाँ पे इन्वर्स नहीं, समानुपाती होता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे, जैसे एग्जांपल समझिए, जैसे टोटल डिस्टेंस कितना, अगर डिस्टेंस मान लेते हैं कि टोटल जो अगर 50 किलोमीटर है, कितना किलोमीटर है टोटल डिस्टेंस, तो टोटल डिस्टेंस जैसे मान लेते हैं 50 किलोमीटर है, ए है और ये बी है, ए है और ये बी है, तो दो ए को भी जाना है 50 किलोमीटर और बी को भी जाना है कितना, 50 किलोमीटर ही जाना है। जब ए को भी 50 किलोमीटर और बी को भी कितना जाना है, तो 50 किलोमीटर ही जाना है। तो अगर मान लेते हैं कि ए का स्पीड जो है, ए का स्पीड जो है ये 5 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, और बी का स्पीड जैसे मान लेते हैं कि 10 किलोमीटर जो है प्रति घंटा का अगर स्पीड हम अगर ले चलते हैं, ठीक है, तो एस का मतलब ये ए का स्पीड जो है 5 किलोमीटर प्रति घंटा और बी का कितना है 10 किलोमीटर प्रति घंटा अगर चलता है, इसको टाइम कितना लगेगा, तो टाइम देखते हैं। अगर ये 5 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से जा रहा है तो 50 किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, तो ये जो है आपका 10 घंटा लगेगा, ठीक है। लेकिन ये 50 किलोमीटर जो है अगर ये 10 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से जाएगा तो कितना समय लगेगा, मात्र जो है ये 5 घंटा में पहुंच जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो एक कॉन्सेप्ट बनता है, कॉन्सेप्ट क्या होता है तो हम आपको यहाँ पे समझा देते हैं। सबसे पहले इसको समझ लीजिए। अगर हम देखेंगे स्पीड का रेशियो, क्योंकि रेशियो में क्या होता है कि कोई भी यूनिट नहीं होता, यानी कि यूनिट लेस होता है रेशियो। किलोमीटर प्रति किलोमीटर प्रति घंटा काट देंगे, ठीक है, पाँच कम पाँच और पाँच दूना दस, यानी पाँच कम पाँच और पाँच दूना कितना हो जाएगा, ये दस हो जाएगा। यहाँ पर हम देखेंगे तो स्पीड का जो रेशियो होगा वन इस टू टू है। अगर हम टाइम का रेशियो देखें तो टाइम कितना हो जाएगा, पाँच कम पाँच और पाँच दूना कितना, ये दस हो जाएगा। यानी कि ये देख रहे हैं कि ये क्या होता है कि अगर स्पीड का रेशियो एक अनुपात दो था तो टाइम का रेशियो कितना हो जाएगा, दो अनुपात एक हो जाएगा, यानी इन्वर्स होता है। तो इससे कॉन्सेप्ट ये निकलता है कि जब अगर डिस्टेंस अगर कांस्टेंट हो, जब डिस्टेंस अगर कांस्टेंट हो तो स्पीड जो होता है, ठीक है, स्पीड जो इन्वर्स होता है, इन्वर्स का मतलब क्या, उल्टा, ठीक है, इन्वर्स जो होता है यानी उल्टा होता है किसका, तो टाइम का। उम्मीद करते हैं कि आपको ये पहला कॉन्सेप्ट जो ये समझ में आ गया कि जब अगर किसी क्वेश्चन में क्या हुआ रहे कि जब डिस्टेंस अगर कांस्टेंट हो तो स्पीड जो होता है क्या होता है, टाइम का इन्वर्स होता है, ठीक है। दूसरा कॉन्सेप्ट समझते हैं यहाँ पे कि दूसरा अगर जैसे मान लेते हैं कॉन्सेप्ट ये है कि जब अगर आपको ना स्पीड अगर कांस्टेंट दे दिया जाए, ठीक है, जब अगर आपको स्पीड कांस्टेंट दे दिया जाए।
जब स्पीड अगर कांस्टेंट दे दिया जाए, ठीक है, यानी कि स्पीड जब अगर कांस्टेंट हो तो क्या होगा, जब स्पीड क्या हो, कांस्टेंट हो तो क्या हो जाएगा, तो समझिए पहले इसका कॉन्सेप्ट समझाते हैं, उसके बाद जो है क्वेश्चन इसको तो आसानी से सेकंडों में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। जब स्पीड अगर कांस्टेंट हो यानी कि जब दोनों का चाल क्या होता है, समान होता है। जब चाल समान होता है, जैसे मान लेते हैं कि ए है और ये बी है, ठीक है, ए है और ये बी है, दोनों का चाल क्या है, समान है। जैसे मान लेते हैं कि दोनों का स्पीड जो है कितना है, जैसे मान लेते हैं कि 20 किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि ए का भी स्पीड कितना है 20 किलोमीटर प्रति घंटा और बी का भी कितना है 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। जब अगर स्पीड अगर दोनों का कांस्टेंट हो तो जैसे मान लेते हैं तो क्या होगा फिर यहाँ पे डिस्टेंस, जैसे मान लेते हैं कि इसको जो है ए को जाना है 100 किलोमीटर, ठीक है, और बी को जाना है कितना 200 किलोमीटर। जैसे मान लेते हैं कि अगर दोनों का जो है स्पीड क्या है कांस्टेंट दिया गया, तो ए का डिस्टेंस कितना है 100 किलोमीटर जाना है और बी का कितना है यहाँ पर जो है ये कितना हो जाएगा 200 किलोमीटर। तो, तो यहाँ पे हम देखेंगे तो टाइम जो होगा, टाइम क्या हो जाएगा, अगर ये जा रहा है 100 किलोमीटर की दूरी जो अगर 20 का स्पीड से तो 20 पंचे सौ यानी कितना घंटा लगेगा इसको, 5 घंटा लगेगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो अगर ये 200 किलोमीटर जा रहा है 20 का स्पीड से तो कितना टाइम लगेगा, ये टाइम लगेगा कितना 10 घंटा लगेगा। इसका अगर रेशियो देखेंगे तो किलोमीटर से किलोमीटर गया, डबल जीरो से डबल जीरो गया, यानी कि रेशियो कितना हो जाएगा वन इस टू टू हो जाएगा। इसका अगर देखेंगे तो पाँच एकम पाँच और पाँच दूना कितना हो जाएगा, पाँच दूना कितना हो जाएगा ये 10 हो जाएगा, ठीक है, पाँच दूना कितना हो जाएगा ये 10 हो जाएगा। इससे एक कॉन्सेप्ट निकलता है, कॉन्सेप्ट क्या निकलता है तो समझिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये निकलता है कि जब अगर स्पीड अगर कांस्टेंट हो, ठीक है, जब अगर स्पीड अगर कांस्टेंट हो, जब स्पीड कांस्टेंट होता है तो क्या होता है कि डिस्टेंस जो है ना, डिस्टेंस जो है समानुपाती होता है किसका, टाइम का, ठीक है, समानुपाती किसका होता है, टाइम का, यानी कि जितना दूरी तय करेगा उतना समय लगेगा, जितना जो है ना समय लगाएगा उतना दूरी तय करेगा। कब, जब स्पीड जो है कांस्टेंट होता है। ये दोनों कॉन्सेप्ट को फास्ट में आप लोग क्या कीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है ये कॉन्सेप्ट है टाइम स्पीड डिस्टेंस का, ठीक है। उसके बाद जो है अगला देखते हैं, अगला कॉन्सेप्ट जो है वो क्या है, देखिए अगला कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे हो गया तो यहाँ पे टाइम बता दिए, ठीक है।
यहाँ मतलब पहले डिस्टेंस बताए, उसके बाद जो है स्पीड बताए। अब आपको बताते हैं कि जब अगर टाइम कांस्टेंट हो, ठीक है, जब टाइम अगर कांस्टेंट दिया हुआ है, टाइम अगर दोनों का क्या है समान दिया गया, यानी टाइम क्या है कांस्टेंट दिया गया, तब क्या होगा। तो जैसे मान लेते हैं कि अगर जो है ना टाइम अगर कांस्टेंट अगर होगा तो जिसका स्पीड ज़्यादा होगा वो जो है उतना जो है दूरी तय करेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे, जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है, पहले एग्जाम्पल समझाते हैं कि जैसे मान लेते हैं कि ये जो जा रहा है कितना, ये जा रहा है कितना पचास किलोमीटर, पचास किलोमीटर जैसे ए जा रहा है और बी जा रहा है जैसे मान लेते हैं कि पचहत्तर किलोमीटर, ठीक है, पचहत्तर किलोमीटर। तो इसका जो है दोनों क्या कर रहा है कि एक ही समय पर मिलता है, मतलब एक ही समय पे पहुंचता है, क्या हो जाएगा कांस्टेंट होगा। तो जब टाइम कांस्टेंट होगा तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये जो है ये क्या है डिस्टेंस है, डिस्टेंस कितना है ए का पचास है और बी कितना है पचहत्तर है। तो स्पीड क्या हो जाएगा तो समझिए यहाँ पे, यानी कि अगर जो है ये जैसे मान लेते हैं कि अगर टाइम जो दोनों कितना लगता है, दोनों को अगर हम मान ले तो पाँच घंटा लगता है, ठीक है, तो पाँच घंटा दोनों को टाइम लगता है, तो टाइम दोनों क्या है फिक्स है, कांस्टेंट है। तो अगर टाइम अगर कांस्टेंट है यानी पाँच घंटा लगता है ए को भी और बी को भी, लेकिन ये जाता है कितना पचास किलोमीटर और ये जाता है पचहत्तर किलोमीटर। तो इसको अगर देखेंगे तो पचास किलोमीटर अगर पाँच घंटा में जाता है तो इसका जो है ना स्पीड कितना होगा तो दस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा, ठीक है। अगर ये पचहत्तर किलोमीटर का दूरी अगर जो है अगर ये पाँच घंटा में करता है तो पंद्रह पच्चीस पचहत्तर यानी पंद्रह जो है किलोमीटर प्रति क्या हो जाएगा ये घंटा हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं कि अब जो है यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसका रेशियो कितना है, तो ये इसका हो जाएगा पच्चीस दूना पचास और पच्चीस तिया कितना पचहत्तर, यानी दो अनुपात तीन का हो जाएगा। इसका देखेंगे तो पाँच दूना दस और पाँच तिया कितना, तो कितना हो जाएगा। तो इससे एक कॉन्सेप्ट निकलता है, कॉन्सेप्ट क्या निकलता है कि जब अगर टाइम कांस्टेंट हो, ठीक है, जब टाइम अगर कांस्टेंट दिया हुआ हो, जब टाइम अगर कांस्टेंट हो, यहाँ पे नहीं दिख रहा है, इसको यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है, यानी कि जब टाइम अगर कांस्टेंट दिया गया, जब टाइम अगर कांस्टेंट दिया गया तो एक कॉन्सेप्ट निकलता है, तो एस डिस्टेंस जो है ना, ठीक है, डिस्टेंस जो होता है ये समानुपाती किसका होता है, ये स्पीड का होता है। क्या होता है ये, तो यानी कि डिस्टेंस जो है ये स्पीड का समानुपाती हो जाता है। कब, ये जब टाइम कांस्टेंट होता है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जो है कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। और क्वेश्चन देखते हैं, पहला क्वेश्चन, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपके सामने है, क्या है समझिए यहाँ पे।
देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो आपको दिया गया है कि एक व्यक्ति अपने घर से ऑफिस जो है साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है तो वह पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है, ठीक है। कितना मिनट, यानी पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है। जब वही व्यक्ति जो ना अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है तो पाँच मिनट जो है ना पहले पहुंच जाता है। यानी कि जब साठ किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड जाता है तो पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है। जब अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड जाता है तो ये जो है पाँच मिनट क्या करता है, देरी से पहुंचता है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि उसके घर से ऑफिस कितनी दूरी है, ठीक है। यहाँ पे डिस्टेंस पूछ रहा है। तो देखिए इस टाइप क्वेश्चन को बनाने के लिए क्या करना होता है, तो डायरेक्ट अगर आपको डिस्टेंस निकालना तो डिस्टेंस निकालने के लिए डायरेक्ट आप क्या कर सकते हैं कि पहला का स्पीड गुने जो होता है दूसरा का स्पीड, और यहाँ पे जब एक पहले, ठीक है, एक पहले और एक देरी दिया गया, मतलब दोनों का क्या होता है बीच का अंतर, ठीक है, यानी कि एस वन माइनस क्या हो जाएगा एस टू। इसका मतलब होता है कि बड़ा में से ना छोटा घटाना है। उसके बाद जो है ये मॉड के अंदर रहेगा, बॉन्ड का मतलब होता है कि मॉड के अंदर जो ना, मॉड एक ऐसा मशीन है जिसके अंदर जो ना चाहे वो पॉजिटिव जाए या निगेटिव जाए, हमेशा पॉजिटिव से बाहर निकलता है, ठीक है। यही इसलिए क्या करते हैं मॉड लगाते हैं। और यहाँ पर देखना है कि जब अगर यहाँ पे ना एक देरी और एक बाद दिया गया तो टी वन और प्लस क्या हो जाएगा टी टू कर लेना है, ठीक है। तो डायरेक्ट इस पे बैठा दीजिए। तो क्या होता है कि 60 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड जा रहा है और ये जो है 80 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड जा रहा है। अब दोनों का बीच का अंतर, यानी कि दोनों का बीच का अंतर कितना का हो जाएगा 20 किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन देख रहे हैं कि जब अगर एक जो है देरी और एक जो है अगर पहले दिया गया है तो क्या करना है कि दोनों को जो है ना क्या करना है आपको जोड़ देना है। तो देखेंगे तो 15 मिनट देरी और 5 मिनट जो है पहले, दोनों को क्या करेंगे जोड़ लेंगे, कितना आ जाएगा 20, यानी 20 क्या हो जाएगा ये मिनट में है, किसमें है मिनट में। और ये सब देख रहे हैं कि किलोमीटर प्रति घंटा में, और डिस्टेंस निकालना है किसमें तो किलोमीटर में। ये मिनट को क्या करना है घंटा में चेंज करने के लिए 60 से क्या करना है आपको भाग देना पड़ेगा, ठीक है। काट लेंगे, 20 से 20 गया, 60 से 60 गया, तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा कितना 80 किलोमीटर जो है इसका आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये 80 किलोमीटर आंसर हो जाएगा। जब आपको जो है टाइम स्पेंड डिस्टेंस अगर पढ़ाएंगे तो टाइप बाय टाइप क्वेश्चन करवाएंगे, उसके बाद उसका बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ हम स्टार्ट करेंगे, इसलिए जो है आपको घबराना नहीं है। ये डेमो क्लास है तो आपको जो है फिलहाल इसी तरह से मिलेगा, ठीक है। आगे हम देखेंगे इसको क्वेश्चन नंबर जो है।
क्वेश्चन नंबर बारह, ठीक है, क्या दिया गया ये, तो क्वेश्चन नंबर बारह अगर देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर बारह में क्या दिया गया है समझिए। क्वेश्चन बारह दिया, ये मेंसुरेशन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये दिया गया है कि किसी समकोण त्रिभुज का कर्ण एवं आधार क्रमशः जो है आठ सेंटीमीटर एवं कितना है ये छह सेंटीमीटर है, तो इसका जो है परिमाप क्या होगा सो बताना। यानी कि समकोण त्रिभुज दिया गया, तो आप जानते हैं समकोण त्रिभुज के बारे में कि समकोण त्रिभुज का मतलब क्या होता है कि ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री का हो, ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, समकोण त्रिभुज कहेंगे, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे इसका कॉन्सेप्ट, पहले कॉन्सेप्ट समझा देते हैं कि समकोण त्रिभुज में क्या क्या होता है। देखिए समकोण त्रिभुज में अगर देखेंगे तो समकोण त्रिभुज जो है ये कॉन्सेप्ट क्या होता है इसको हम समझाते हैं पहले। देखिए समकोण त्रिभुज अगर आप बनाते हैं तो इस टाइप से बनेगा, ठीक है, इस टाइप से, और इसका एक जो है एंगल होगा कितना डिग्री का, ये ये जो होगा कितना डिग्री का, ये 90 डिग्री का। ये होता है इसका क्या होता है, यानी कि बेस होता है, यानी कि आधार होता है, और ये क्या होता है इसका लंब होता है, और ये क्या होता है इसका तो कर्ण होता है, ठीक है। तो समकोण त्रिभुज में आप पढ़े होंगे, ठीक है, तो 90 डिग्री का जो सामने का जो भुजा होता है ना उसको हम कर्ण कहते हैं, ठीक है। तो एक आपको इसमें फॉर्मूला पढ़े होंगे कि कर्ण स्क्वायर बराबर जो होता है, कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, लंब का स्क्वायर और प्लस क्या होता है ये आधार का स्क्वायर। क्या होता है ये, लंब का स्क्वायर प्लस क्या आधार का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे जो है उसके बाद जो है इसमें अगर जो जो फॉर्मूला पूछेगा तो उसको मेंसुरेशन में हम पढ़ेंगे, ठीक है। एडवांस मैथ में फिलहाल आपको ये क्वेश्चन डायरेक्ट हम समझा देते हैं क्या दिया गया। क्वेश्चन दिया गया क्या समझिए, क्वेश्चन में ये है कि एक समकोण त्रिभुज का लंब, ठीक है, अगर हम एक समकोण त्रिभुज बनाएंगे तो इस टाइप से बन जाएगा ये, ठीक है, ये हो जाएगा कितना, ये 90 डिग्री हो जाएगा। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है कि उसका लंब, लंब कितना है, ये आठ है, उसके बाद जो है ये आधार कितना है, छह है। तो आप जानते हैं कि ये अगर 90 डिग्री का सामने का जो भुज होगा कर्ण होगा, और क्या पूछ रहा है परिमाप, और परिमाप का मतलब होता है क्या समझिए, परिमाप का मतलब होता है त्रिभुज के तीनों भुजाओं का योग, ठीक है, यानी कि भुजाओं का योग। परिमाप बराबर क्या होता है, तो भुजाओं का योग। बस ये आपको ध्यान रखना है कि परिमाप बराबर क्या होता है, भुजाओं का योग होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि ये भुजा तो पता है, ये भुजा पता है, ये भुजा निकालना है, तो ये भुजा आप किससे निकाल सकते हैं, तो इससे निकाल सकते हैं, ठीक है। यदि आपको ट्रिपलेट अगर आपको याद है दो तीन, ठीक है, तो इस टाइप से आप बना सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो तीन चार पाँच एक सबसे पहला ट्रिपलेट होता है। तो अगर आपको कर्ण निकालना है तो कर्ण बराबर क्या होता है, डायरेक्ट इस फार्मूला पर अगर आप इसको बैठाएंगे, बेसिक से समझा रहे हैं हम आपको, आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये सोलह हो जाएगा, और जो है ये कितना छह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये सॉरी आठ का स्क्वायर कितना तो चौंसठ हो जाएगा, और ये छह का स्क्वायर कितना छत्तीस। अगर कर्ण निकालना है तो क्या हो जाएगा, कर्ण स्क्वायर है, कर्ण निकालना है तो रूट में हो जाएगा, इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा ये, यानी कि रूट में कितना एक सौ और बराबर कितना हो जाएगा ये दस, ठीक है।
यानी कि ये कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा दस सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटीमीटर, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब क्या करना है, इसका परिमाप निकालना, तो सबको जोड़ देना है, तो दस यानी कि दस प्लस जो है ना आठ प्लस कितना छः बराबर कितना हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा कितना आपका चौबीस, यानी कि चौबीस सेंटीमीटर जो है इसका क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा कितना, चौबीस सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस तरीका से आप निकाल सकते हैं, ये बिल्कुल बेसिक है, लेकिन रेशियो पे अगर आप निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे समझिए। तो आपको एक ट्रिपलेट पता होना चाहिए कि ट्रिपलेट होता है तीन, चार और पाँच, ठीक है। तो सबसे पहला ट्रिपलेट ये होता है जो कि हम जब बेसिक्स आपको बताएंगे ना, ठीक है, जब आपको जो चैप्टर बाय चैप्टर समझाएंगे तो उसमें बताएंगे ट्रिपलेट कैसे निकलता है। फिलहाल आप ये समझिए, यहाँ पर देखेंगे इसका रेशियो अगर देखेंगे तो दो से काट लेंगे कितना हो जाएगा तीन और कितना हो जाएगा चार। तो एक ट्रिपलेट होता है ना तीन चार पाँच, तो अगर ये तीन है चार है तो रेशियो में कितना होना चाहिए पाँच, यानी कि तीन का दुगुना चार का दुगुना तो पाँच का दुगुना कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस। इस टाइप से भी आप निकाल सकते हैं। आंसर जाएगा कितना, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको जो है ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह क्या दिया गया है इसको समझिए। तेरह तेरह नंबर क्वेश्चन जो है ये है आपका एज से संबंधित क्वेश्चन, ठीक है। किसका क्वेश्चन है ये, एज यानी कि आयु से संबंधित क्वेश्चन। देखिए इस तरह का क्वेश्चन में क्या करना है कि इस तरह का क्वेश्चन में आपको करना क्या होता है कि आपको देखना है कि कुछ कॉन्सेप्ट समझा रहा है उसको ध्यान दीजिएगा। हमेशा ध्यान रखना है कि एज में कि दो व्यक्तियों के बीच जो ना हमेशा जो उम्र का जो अंतर होता है ना हर हमेशा जो है बराबर होता है। जैसे एग्जांपल समझिए, जैसे मान लेते हैं कोई ए व्यक्ति है और ये जो है ना इसका उम्र जैसे 18 वर्ष का है, ठीक है, और दूसरा व्यक्ति जो है जैसे मान लेते हैं बी है और इसका जो है कितना है ये मान लेते हैं कि 20 वर्ष का है। यहाँ पर देखेंगे दोनों का बीच का अंतर अभी कितना का है, तो ये अपने दोनों का बीच का अंतर कितने का है, तो यहाँ पे है दो वर्ष का, लेकिन अभी वर्तमान में यानी दो हज़ार तेईस में ये है। लेकिन अगर दो हज़ार जो ना पच्चीस की अगर बात करें, दो हज़ार पच्चीस यानी कि दो साल के बाद, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना बीस साल का, और ये कितना हो जाएगा ये तो बाईस साल का। यहाँ पर कितने का अंतर आएगा, तो यहाँ भी अंतर कितने का आएगा, दो का ही आएगा। इसमें बस आपको ध्यान ये रखना है कि एज यानी कि आयु जो होता है ना वो हर हमेशा दो व्यक्तियों का आयु हमेशा क्या होता है, बराबर होता है। बस ये ध्यान रखना है, आपको क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन दिया हुआ है, पिता की उम्र पुत्र की उम्र की छह गुनी है, चार वर्ष पहले पिता की उम्र पुत्र की उम्र की सोलह गुनी थी, तो पिता की उम्र क्या होगा ये आपको बताना है। यहाँ पे आप देखेंगे एक पिता है।
एक पिता है और एक क्या है, पुत्र है। तो क्वेश्चन ये दिया गया है कि एक पिता है और एक जो है पुत्र है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पिता की उम्र जो है पुत्र की उम्र की छह गुनी है, यानी कि छह गुनी है। है का मतलब होता है वर्तमान, यानी वर्तमान में 2023 है, यानी कि इसका पिता जो है पुत्र का कितना गुना है, तो ये छह गुना है। तो अगर मान लेते हैं पुत्र अगर एक होगा तो ये कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा छः। तो फिर आगे दिया गया क्वेश्चन में कि चार वर्ष पहले, चार वर्ष पहले का मतलब क्या, यानी कि 2000 जो है उन्नीस, यानी कि 2019 यानी चार साल पहले 2019 में जो है पिता की उम्र पुत्र की उम्र की 16 गुनी, 16 गुनी का मतलब है कि पुत्र अगर एक का होगा तो ये कितना हो जाएगा, ये 16 का हो जाएगा, यानी 16 गुनी हो जाएगा। अब आपको अभी भी बताया है कि हमेशा दो व्यक्तियों का उम्र का अंतर क्या होता है, हमेशा जो है बराबर होता है। तो इस क्वेश्चन को आप बेसिक्स यानी कि एक्स और वाई मान के भी बना सकते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। लेकिन आपको जो बता रहे हैं रेशियो मेथड, उससे बहुत ही आसानी से क्वेश्चन को आप बना सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बीच का अंतर कितने का है, तो यहाँ पे अंतर कितने का है, पाँच का है। और यहाँ पर देखेंगे कितने का है, तो ये है पंद्रह का। तो हमेशा अंतर क्या होना चाहिए, अंतर जो है दोनों का बीच का बराबर होना चाहिए। यहाँ पाँच है, यहाँ पंद्रह है। अगर इसमें अगर हम तीन से गुना कर लेते हैं, कितना से, तो तीन से गुना करेंगे तो बराबर हो जाएगा। तो देख लेते हैं इसको, यहाँ देखते हैं ये पिता हो जाएगा और उसके बाद जो यहाँ पे जो है ये पुत्र हो जाएगा। अगर देखेंगे तो ये तीन से गुना करें तो ये कितना हो जाएगा, अट्ठारह होगा, और ये कितना हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। इसको अगर देखेंगे तो यहाँ पे कुछ नहीं करना होगा, आपको कितना से गुना करना पड़ेगा, एक से, क्योंकि पंद्रह गुणे एक बराबर पंद्रह हो जाएगा। ये हो जाएगा सोलह और कितना हो जाएगा, ये एक हो जाएगा। अब देखते हैं अंतर कितने का है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो है पंद्रह का अंतर है और यहाँ भी कितना का है, पंद्रह का। अंतर क्या हो जाएगा, बराबर हो गया। तो देखते हैं कि पुत्र जो है पहले कितना था, चाहे इससे भी निकाल सकते या इससे भी निकाल सकते। पुत्र अगर पहले तीन था, अब कितना हो गया, एक, कितना घट रहा है यार, यानी कि अभी इतना है और चार साल पहले कितना था, तो एक का था, यानी कितना का अंतर है, दो का। और यहाँ पे क्वेश्चन में करा है कि चार वर्ष का अंतर है, ठीक है। तो एक का मान कितना हो जाएगा, तो एक का मान हो जाएगा कितना, ये दो वर्ष हो जाएगा। एक का मान कितना हो जाएगा, ये दो वर्ष हो जाएगा। तो अब आपसे क्या पूछा जा रहा है, पिता की उम्र क्या है, है का मतलब होता है वर्तमान में। तो देखते हैं कि वर्तमान में पिता का उम्र कितना है, सोलह यूनिट, एक यूनिट का सॉरी अठारह यूनिट है, एक यूनिट का मान कितना, दो, तो अठारह गुने दो बराबर कितना हो जाएगा ये, तो छत्तीस वर्ष। कितना हो जाएगा ये, तो छत्तीस वर्ष के जो है उसके पिता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि अभी वर्तमान में उसका पुत्र कितना का है, तो तीन दूना कितना, छः, तो यानी कि आंसर जो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको जो है ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह।
देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह जो दिया गया ये क्या है, इसको समझिए। क्वेश्चन नंबर चौदह में जो आपको दिया गया है कि ये है आपका टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन, ठीक है। किस चैप्टर का है ये? ये है आपका टाइम एंड वर्क यानी समय और कार्य, टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। इसका कॉन्सेप्ट क्या है ये आपको समझा दे रहे हैं, उसके बाद जो है इस क्वेश्चन को हम देखेंगे। पहले कॉन्सेप्ट समझिए टाइम एंड वर्क क्या है। टाइम एंड वर्क में जो क्वेश्चन रहता है किस टाइप से रहता है, तो आपको एकदम सिंपल सा क्वेश्चन समझा रहे हैं। क्वेश्चन क्या दिया गया, ऐसे रहता दिया हुआ है कि जैसे मान लेते हैं कि ए जो है किसी काम को मान लेते हैं कि आठ दिन में करता है और बी जो है उसी काम को सोलह दिन में करता है। क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा तो बताइए कि दोनों मिलकर जो है उस काम को अगर करेगा तो कितना समय लगाएगा, ये आपको बताना है। यहाँ पे जैसे आप कॉन्सेप्ट समझेंगे, जैसे मान लेते हैं कि कोई व्यक्ति ए है और ये ए क्या करता है, ये किसी काम को आठ दिन में कंप्लीट करता है और बी जो है उसी काम को सोलह दिन में कंप्लीट करता है। तो आपसे पूछा जाए कि दोनों मिलकर, ठीक है, मतलब ए और बी दोनों मिलकर अगर उसी काम को करेगा तो कितना दिन में इसको कंप्लीट करेगा। देखिए सबसे पहले जो आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी इस टाइप क्वेश्चन तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आखिर टोटल वर्क कितना है। तो टोटल वर्क निकालने के लिए क्या करना है कि आपको जो दिन दिया गया ना इसका क्या करना है, एलसीएम निकाल देना है, ठीक है। तो एलसीएम जो होता है ना वही एलसीएम आपका टोटल वर्क हो जाता है। आठ और सोलह का एलसीएम कितना आ जाएगा, तो सोलह आ जाएगा, और सोलह में अगर आठ से हम भाग देंगे तो ये कितना आ जाएगा, तो ये हो जाएगा दो, और इसमें अगर सोलह में अगर सोलह से भाग देंगे कितना आ जाएगा, ये एक आ जाएगा। तो ये जो होता है ये क्या होता है, इसका क्षमता होता है। क्या होता है, ये क्षमता होता है। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे तो टोटल वर्क कितना है, तो टोटल वर्क कितना करना है, सोलह करना है, लेकिन कौन करेगा, ए और बी दोनों मिलकर कर रहा है, और ए का क्षमता देखेंगे दो है और बी का क्षमता एक है, तो दोनों अगर क्षमता अपना अपना लगाएगा तो कितना हो जाएगा ये, तो तीन हो जाएगा। अगर तीन से हम भाग देंगे तो सोलह में अगर तीन से भाग देंगे कितना हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह एक, यानी कि पाँच पूर्णांक एक बटा तीन दिन जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको एक जो है जो तरीका आपको समझा रहे हैं, ठीक है, ये आपको समझ में आ रहा होगा। आगे जो है हम देखते हैं कि आखिर ये क्वेश्चन जो है इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। क्वेश्चन में क्या है कि यहाँ पे हम आपको बताया कि सिंगल सिंगल व्यक्ति, लेकिन यहाँ पर क्या है कि डबल डबल व्यक्ति दिया गया, तो इस क्वेश्चन को हम कैसे इसमें बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे क्वेश्चन दिया गया है कि ए और बी मिलकर किसी काम को 16 दिनों में पूरा करता है, बी और सी मिलकर उसी काम को 12 दिनों में पूरा कर सकते हैं, तथा ए और सी मिलकर जो है उसी काम को 24 दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो पूछा यह जा रहा है कि ए अकेले जो है उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकेंगे, ये आपको बताना है।
देखिए आपको इस टाइप क्वेश्चन को क्या करना है, तो समझिए बहुत ही आसानी से इसको आप बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे तो देखिए यहाँ पे हम बताए क्या है सिंगल, और यही मेथड जो ना पूरे टाइम एंड वर्क में लगेगा। जैसे देखेंगे आप कि ए प्लस बी मिलकर किसी काम को कितना, यानी कि 16 दिन में कंप्लीट करता है। उसके बाद कह रहा है कि बी और सी, बी और सी मिलकर कितना दिन में, ये 12 दिन में कंप्लीट करता है। उसके बाद देखेंगे तो सी और ए जो है उसी काम को कितना दिन में, ये जो है 24 दिन में कंप्लीट करता है। तो फिर क्वेश्चन कर रहा है तो ए अकेले, ठीक है, ए अकेले उस काम को कितने दिनों में जो है पूरा करेगा, ये आपको बताना है। तो सबसे पहला काम क्या करना है कि आपको ये जो क्वेश्चन दिया गया है इस क्वेश्चन में से आपको सबसे पहले जिससे काम करवाना होता है उसका क्षमता पता करना होता है। यहाँ पे देखेंगे तो इसका सबसे पहले क्या करेंगे कि टोटल काम देखते हैं कि टोटल काम कितना है। तो टोटल काम कैसे निकालेंगे, 16, 12 और 24 का एलसीएम लेंगे तो वो जो एलसीएम आएगा वही क्या हो जाएगा, टोटल वर्क। 16, 12 और 24 का एलसीएम कितना आएगा, ये 48 आ जाएगा। और 48 में अगर 16 से भाग देंगे तो ये जो आता है इसका क्या आता है, ये क्षमता आता है। क्या आता है, ये क्षमता। तो 48 में अगर 16 से भाग देंगे कितना का, 16 तीन अड़तालीस हो जाएगा। उसके बाद अगर देखेंगे 48 में अगर 12 से हम भाग देंगे तो 12 चौका कितना हो जाएगा, 48 हो जाएगा। उसके बाद जो है 48 में अगर जो है हम कितना 24 से भाग देंगे, 24 तो कितना हो जाएगा, ये 48 हो जाएगा। अब यहाँ पे हम देखेंगे ये जो क्षमता जो आएगा, ठीक है, तो ए बी मिला के 3 क्षमता है, बी सी मिला के 4 क्षमता है और सी ए मिला के कितना क्षमता है, तो 2 क्षमता है। इसको अगर क्षमता निकालने के लिए हम करेंगे क्या, तो इसको करने के लिए आपको क्या करना है, तो सबसे पहले क्या कीजिए कि देखिए कि इसको जोड़ लीजिए इधर और इधर भी जोड़ लेना है। तो ए 2 बार है, बी 2 बार है, सी 2 बार है। अगर 2 कॉमन कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, ए प्लस बी और प्लस कितना, सी आ जाएगा। अब इसमें देखेंगे तो इसका कितना हो जाएगा, 3 4 7, 7 2 कितना हो जाएगा, ये 9 हो जाएगा। इसको अगर काटेंगे तो कितना आ जाएगा, 4.5, यानी कि जो है A plus B plus C, यानी कि तीनों मिला के जो कितना आ जाएगा, 4.5 आ जाएगा क्षमता। लेकिन किसका क्षमता निकालना है, तो आपको क्षमता पता होना चाहिए किसका, तो यानी कि ए का क्षमता। तो ए का क्षमता अगर निकालना है तो सबसे पहले हमको बी और सी का क्षमता पता चल जाएगा तो निकाल सकते हैं। और यहाँ पर देख रहे हैं कि बी और सी का क्षमता कितना है, तो 4 है। ये अगर 4 हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट कितना फाइव हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा ये 0.5 हो जाएगा। और दोनों का आप जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, 4.5 हो जाएगा। अब ये क्षमता पता चल गया तो किससे काम करवाना है, ए से, ठीक है, ए से काम करवाना है।
तो ए का क्षमता पता होना चाहिए, तो ए का क्षमता पता चल गया। और टोटल काम कितना है, तो टोटल काम है कितना 48। और इस काम को कौन करेगा, तो 0.5 से इसमें हम भाग दे देंगे, ठीक है। पॉइंट हटाएंगे तो जीरो जाएगा ऊपर, पाँच काट लीजिए, पाँच काटेंगे तो कितना हो जाएगा पंचनामा पैंतालीस और पाँच का कितना तीस, यानी कि इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या है, यानी कि छियानवे दिन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन जो है समझ में आ गया होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर जो है पंद्रह। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन को ध्यान समझिए कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में यह है, देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है समझिए कि निम्नलिखित जो है समीकरण में x का मान ज्ञात करना यानी क्या होगा। इसमें दिया गया समी इसमें जो समीकरण क्या दिया गया है उसको समझिए। समीकरण में क्या दिया गया, समीकरण में यह है कि टू के पावर कितना x minus one और प्लस टू के पावर जो है x plus one बराबर कितना, यानी कि तीन सौ कितना है बीस दिया गया। आपको कह रहा है कि इसमें से कि आखिर ये जो क्वेश्चन दिया गया यानी ये क्वेश्चन जो है टू के पावर x minus one और प्लस टू के पावर x plus one, अगर इसको दोनों को सॉल्व करें तो कितना मान आना चाहिए, तो तीन सौ जो है बीस आना चाहिए। तो इस तरीका क्वेश्चन को ना ऑप्शन से आप बहुत ही आसानी से आप इसको क्या कर सकते हैं, छांट सकते हैं, क्योंकि किसका मान पूछ रहा है, तो ये पूछ रहा है x का मान, यानी कि जहां पर x है वहां पर x का मान बैठा देंगे। जैसे फर्स्ट नंबर अगर ऑप्शन हम चेक करते हैं तो अगर ऑप्शन नंबर फर्स्ट चेक करेंगे तो दो के पावर चार, ठीक है, तो कितना हो जाएगा दो के पावर चार, और चार में से एक गया कितना तीन, यानी दो के पावर तीन का मतलब कितना हो जाएगा ये आठ हो जाएगा। उसके बाद प्लस दो के पावर कितना चार और एक कितना हो जाएगा, तो दो के पावर पाँच का मतलब बत्तीस होता है, यानी कि बत्तीस और आठ कितना हो जाएगा चालीस। लेकिन यहाँ पर जो कितना दिया गया तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं, ठीक है। अगर ऑप्शन सिक्स चेक करते हैं तो दो के पावर छः, छः में से गया कितना पाँच, यानी दो के पावर पाँच हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो दो के पावर कितना, तो दो के पावर जो है दो के पावर छः और प्लस एक कितना हो जाएगा सात, यानी दो के पावर कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो दो के पावर पाँच का मतलब दो के पावर पाँच का मतलब कितना होता है ये बत्तीस हो जाता है, ठीक है। और दो के पावर जो सात अगर देखेंगे एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा ये एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, क्योंकि दो के पावर पाँच का मतलब बत्तीस, बत्तीस गुना चौंसठ, चौंसठ गुना कितना एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। अगर इसको हम जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ये, तो तीन सौ बीस होगा नहीं, ठीक है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो जब ये भी नहीं होगा तो अगर आंसर क्या आ जाएगा, तो आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी जाएगा। कैसे जाएगा इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए दो के पावर कितना है, सात है, तो सात माइनस एक बराबर कितना, दो के पावर हो जाएगा कितना, छः हो जाएगा, प्लस है तो दो के पावर सात और एक कितना आठ, यानी दो के पावर कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो दो के पावर पाँच का मतलब बत्तीस और दो के पावर छः का मतलब कितना हो जाएगा, ये चौंसठ हो जाएगा, ठीक है। अगर दो के पावर आठ है तो इसका मतलब क्या, चौंसठ गुना एक सौ अट्ठाईस और एक सौ अट्ठाईस गुना कितना होता है, दो सौ छप्पन होता है, ठीक है। कितना होता है ये, दो सौ जो है छप्पन होता है, दो के पावर आठ दो सौ छप्पन होता है। इसको अगर आप जोड़ लेंगे यानी सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा, तो पाँच ग्यारह एक बारह यानी तीन सौ कितना आ जाएगा, बीस होगा, ठीक है। तो यानी कि इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो इस तरीका से जो है ना आसानी से आप क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर कितना है ये, तो क्वेश्चन नंबर क्या है ये सोलह है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सोलह अगर आप देखेंगे तो ये क्या दिया गया आपका, एसआई और सीआई क्वेश्चन है, ठीक है, मतलब एसआई का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या दिया गया है, साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन आपको ये दिया गया है, साधारण ब्याज की किसी दर से दो हजार रुपया पाँच वर्ष में कितना, यानी छब्बीस सौ रुपया हो जाता है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि यदि ब्याज की दर, ठीक है, यदि ब्याज की दर पहली दर से अगर तीन प्रतिशत अगर अधिक हो जाए तो उतना ही समय में उतना ही धनराशि कितनी हो जाएगी, ठीक है। यानी कि जब भी अगर किसी क्वेश्चन में ना अगर आपको ये दिया हुआ रहे कि इतना हो जाए या हो जाए, इसका मतलब अमाउंट के बारे में करा है, किसके बारे में करा है, अमाउंट के बारे में। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये क्या है, सिंपल इंटरेस्ट का है, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, इसका थोड़ा बहुत आपको जो है ना, यानी सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन यानी साधारण ब्याज का क्वेश्चन है, ठीक है। तो साधारण ब्याज का अगर देखेंगे तो साधारण ब्याज बराबर होता क्या है, साधारण ब्याज जो है होता क्या है ये आपको समझना है। तो साधारण ब्याज जो होता है वो क्या होता है, तो यहाँ पे आपको अगर समझाएंगे तो आराम से आप समझ जाएंगे कि साधारण ब्याज क्या होता है। तो देखिए साधारण ब्याज में आपको ध्यान रखना है सबसे पहले कि पी यानी कि मूलधन क्या होता है, उसका रेट क्या होता है, उसके बाद टाइम क्या होता है, ठीक है, उसके बाद जो है इंटरेस्ट यानी साधारण ब्याज क्या होता है, उसका अमाउंट जो है ये क्या होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए। ये सब जो है जब साधारण ब्याज चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो उसमें आपको बताएंगे। फिलहाल अभी देखते हैं क्वेश्चन कैसे बनेगा। क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है कि सिंपल इंटरेस्ट में जो है ब्याज हर हमेशा यानी कि हर साल जो है सेम ही होता है, यानी कि जो है ना क्या होता है कि उसका जो है बढ़ता नहीं, यानी सेम ही होता है। जो एक साल का ब्याज होगा वही जो है हर एक साल होता है ब्याज। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो दिया गया क्या, यानी कि मूलधन कितना है, तो मूलधन आपको दिया है कितना, दो हजार रुपया, ठीक है, कितना है, दो हजार रुपया। उसके बाद जो है टाइम कितना दिया गया, तो टाइम दिया गया कितना, पाँच वर्ष दिया गया।
उसके बाद जो ये अमाउंट दिया गया, अगर किसी क्वेश्चन में कहे कि इतना हो जाता है मतलब अमाउंट दिया गया, अमाउंट कितना हो जाता है ये, तो जो है कितना छब्बीस सौ रुपया हो जाता है। तो अब हम देखेंगे कि अगर कोई धनराशि दो हजार रुपया पाँच वर्ष में छब्बीस सौ हो जाता है, यानी इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, तो इंटरेस्ट जो मिलेगा कितना रुपया, यानी छः सौ रुपया जो है ये क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। इंटरेस्ट कितना मिलेगा, छः सौ। और छः सौ रुपया कितना पाँच वर्ष में, अगर एक वर्ष का निकालना है तो कितना हो जाएगा, तो एक सौ बीस रुपया होगा, यानी कि एक साल का इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, एक सौ बीस रुपया। तो इससे हम क्या कर सकते हैं, तो इससे जो है रेट निकाल सकते हैं कि आखिर वो रेट कितना है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि एक सौ बीस रुपया जो है इंटरेस्ट मिला कितना वर्ष में, एक वर्ष में, कितना रुपया पर, तो हमेशा ध्यान देना है कि ब्याज जब भी मिलता है मूलधन पे गुने कितना हो जाएगा एक सौ, यानी कि रेट इससे हम निकाल सकते हैं। तो डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, ये से ये कैंसिल, तो कितना हो जाएगा रेट, रेट हो जाएगा कितना सिक्स परसेंट हो जाएगा। रेट कितना आ गया, तो छः परसेंट हो गया। तो अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि यदि ब्याज की दर पहले से कितना तीन प्रतिशत अधिक हो, अगर हम देख रहे हैं कि अभी अगर छः परसेंट है तो वर्तमान में, ठीक है, यानी वर्तमान में जो है कितना हो जाएगा, यानी कि छः प्रतिशत था उसमें तीन परसेंट जोड़ देंगे तो रेट कितना हो जाएगा नौ प्रतिशत। और कह रहा है कि उतना ही समय और उतना ही राशि, तो आप देख रहे हैं कि अगर टाइम कितना है पाँच वर्ष, अगर एक वर्ष में अगर इंटरेस्ट मिल रहा है नौ, तो पाँच वर्ष में कितना हो जाएगा ये पैंतालीस परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। तो पूछ रहा है कि कितना जो है अमाउंट हो जाएगा, तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि कैसे निकालेंगे ये। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मूलधन, ठीक है, मूलधन कितना है दो हज़ार रुपया। अगर दो हज़ार का अगर आप पैंतालीस परसेंट निकाल देते हैं तो कितना हो जाएगा, तो पैंतालीस प्रतिशत निकालेंगे तो पैंतालीस बटा कितना हो जाएगा एक सौ, double zero double zero cancel, पैंतालीस गुना कितना हो जाएगा ये नब्बे, यानी कि नौ सौ रुपया जो है ये इंटरेस्ट मिलेगा। तो अब पूछ रहा है कि धनराशि कितनी हो जाएगी, हो जाएगी का मतलब अमाउंट पहले था कितना दो हजार रुपया था, अब नौ सौ रुपया इंटरेस्ट मिल गया, तो अमाउंट कितना हो जाएगा, नहीं अमाउंट जो होगा दो हजार और प्लस कितना नौ सौ बराबर कितना हो जाएगा ये उनतीस सौ रुपया जो है ये अमाउंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा अमाउंट ये उनतीस सौ रुपया। अमाउंट कितना यानी कि जो है उनतीस सौ रुपया ये अमाउंट हो जाएगा, यानी आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो आसानी से आप क्वेश्चन को जो है बना सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है और क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या दिया गया तो समझिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या है, इस क्वेश्चन में आप देखेंगे तो दिया गया है कि एक धनराशि चार वर्ष में साढ़े बारह प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से तीन हजार सात सौ पचास रुपया हो जाती, तो आपसे पूछ रहा है कि ये धन बताना है कितना होगा। तो यहाँ पर क्या है कि ये भी आपको जो है एसआई का ही क्वेश्चन यानी सिंपल इंटरेस्ट क्वेश्चन है, तो कैसे इसको बनाएंगे। तो क्वेश्चन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि टाइम कितना दिया गया, तो टाइम दिया गया चार वर्ष, रेट कितना है तो रेट दिया गया कितना, तो साढ़े बारह प्रतिशत। कह रहा है कि साधारण ब्याज की दर से कितना, यानी कि अमाउंट दिया हुआ है, क्या दिया गया, ये अमाउंट दिया गया कितना, पाँच सैंतीस सौ कितना पचास रुपया। पूछ रहा है मूलधन कितना होगा। तो देखिए आपको एक कॉन्सेप्ट समझाते हैं कि आपको क्या होता है कि ध्यान दीजिए यहाँ पे अमाउंट बराबर जो होता है ना, तो अमाउंट बराबर होता है मूलधन प्लस इंटरेस्ट, ठीक है, यानी कि अमाउंट बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट होता है। तो देखिए आप भी जब भी अगर इस टाइप क्वेश्चन बनाएंगे तो आराम से बना सकते हैं। कैसे, सबसे पहले काम क्या करना है कि साढ़े बारह प्रतिशत का फ्रैक्शन मान कितना होता है, एक बटा आठ होता है। तो ध्यान देना है कि नीचे वाला जो होता है ना, ये होता है क्या, मूलधन होता है, और ये होता है इंटरेस्ट, और वो भी कितने वर्ष का, तो ये होता है एक वर्ष का। कितने वर्ष का होता है ये, एक वर्ष का। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मूलधन अगर जो है कितना, आठ है, मूलधन कितना है, आठ है, और आठ रुपया पर ब्याज जो मिलता है एक वर्ष में एक रुपया, तो टाइम कितना दिया गया, चार वर्ष, तो चार रुपया इंटरेस्ट हो जाएगा, चार रुपया इंटरेस्ट हो जाएगा। अगर आपको अमाउंट निकालना है तो अमाउंट बराबर क्या होता है, मूलधन प्लस क्या होता है, ब्याज होता है। तो आठ रुपया मूलधन है, चार रुपया ब्याज है, तो कितना हो जाएगा अमाउंट, यानी बारह हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बारह। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि अमाउंट कितना दिया गया है, अमाउंट दिया कितना, सैंतीस सौ पचास, यानी बारह यूनिट का मान जो है सैंतीस सौ अगर पचास दिया गया है तो एक यूनिट का मान निकाल लेना है। तो एक यूनिट का मान अगर आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ये एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, सैंतीस सौ पचास और बट्टा कितना, बारह हो जाएगा। तो आपसे क्या पूछ रहा है, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल कितना है, आठ यूनिट है, तो आठ से क्या करेंगे, इसमें गुना कर लेंगे हम। तो चार से काटते हैं, चार गुना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, और चार तिया कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो इसको अगर आप काटेंगे तीन से तो कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन पच्चे कितना, पंद्रह, ठीक है। यानी इसको अगर आप गुना करेंगे तो साढ़े बारह सौ गुने दो बराबर कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ, ठीक है। यानी साढ़े बारह सौ और गुना दो बराबर कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा कितना, पच्चीस सौ। यानी कि इसका जो है मूलधन जो हो जाएगा, मूलधन कितना, पच्चीस सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीका से क्वेश्चन को ना आप क्या करेंगे, बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर जो है ये अट्ठारह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में क्या दिया गया इसको समझिए आप। यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है।
देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में क्या दिया गया है कि यदि ए बी से 40 प्रतिशत क्या है अधिक हो तथा जो है बी सी से 20 परसेंट कम हो, तो आपसे पूछा ये जा रहा है कि ए अनुपात जो है सी जो होगा वो क्या होगा, ये आपको बताना है। तो देखिए ये जो है आपका प्रतिशत क्वेश्चन है और ये रेशियो नहीं कह सकते हैं कि दोनों जो है मिक्स किया हुआ। तो क्वेश्चन दिया गया है कि यदि ए जो है बी से 40 परसेंट क्या है अधिक है, तो सबसे पहला काम क्या करना है कि 40 प्रतिशत अधिक है तो 40 परसेंट का फ्रैक्शन मान कितना दो बटा पाँच होता है। तो ध्यान देना है कि किसके आगे से लगा हुआ है, जिसके आगे से लगा होता है वो नीचे वाला होता है। तो क्वेश्चन करा है कि ए जो है बी से 40 परसेंट क्या है अधिक है। अगर ए जो है बी से अगर 40 परसेंट अधिक है तो नीचे वाला किसका मान होगा, ये बी का। अगर ए अनुपात बी देखेंगे, अगर ए अनुपात अगर बी देखेंगे तो बी का मान कितना पाँच है, उससे दो ज्यादा है, तो यानी कि ए का मान कितना हो जाएगा, तो बी अगर पाँच है तो ए कितना हो जाएगा दो, यानी ज्यादा सात हो जाएगा। फिर क्वेश्चन में करा है कि बी जो है सी से कितना बीस परसेंट कम है, तो बीस परसेंट कम का मतलब माइनस हो जाएगा, बीस परसेंट का मतलब कितना होता है एक बटा पाँच, यानी कि बी जो है किससे सी से कम है, सी अगर पाँच है तो उससे एक कम है। तो अगर देखेंगे तो बी अनुपात सी, यानी कि बी अनुपात अगर सी देखेंगे तो सी अगर पाँच है उससे एक कम है बी, तो बी कितना हो जाएगा ये चार हो जाएगा। तो अब क्या करना है आपको कि इसको ना कंबाइंड करना, और रेशियो में कंबाइंड करने का तरीका क्या है कि जो आपको दो बार दिखाई देना उसको क्या करना बराबर कर लेना। तो ये दोनों है, बी दो बार है तो यहाँ पर बी का मान पाँच है, यहाँ कितना है चार है, तो इसमें क्या करेंगे चार से गुना कर लेंगे और इसमें क्या करेंगे हम पाँच से गुना कर लेंगे। तो ए अनुपात बी अनुपात सी कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा कितना, यानी पाँच सात जो कितना अट्ठाईस हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, तो क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि ए अनुपात जो है सी जो होगा वो कितना हो जाएगा, ए और सी यानी कि अट्ठाईस अनुपात कितना पच्चीस, यानी ऑप्शन नंबर जो है ए इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आपको ये भी क्वेश्चन जो है समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन जो है ये आपका डिस्काउंट चैप्टर का है, ठीक है, और डिस्काउंट चैप्टर का क्वेश्चन है, इसको कैसे हम बनाएंगे। तो क्वेश्चन क्या दिया गया प्लीज समझा देते हैं। देखिए क्वेश्चन में ये दिया गया है कि उन्नीस नंबर क्वेश्चन में कि किसी वस्तु का अंकित मूल्य जो है कितना है एक हजार पचास है, एक ग्राहक को उसे दो क्रमवार बट्टों के साथ कितना रुपया में उसको खरीदा खरीद लेता है, सात सौ अंठानवे रुपया में खरीदता है। यदि प्रथम डिस्काउंट यानी प्रथम बट्टा जो है आपको दिया हुआ कितना बीस परसेंट, तो आपसे पूछ रहा है कि दूसरा जो बट्टा होगा ये क्या होगा।
देखिए इस टाइप क्वेश्चन को बनाने के लिए क्या करना होता है कि हमेशा ध्यान ही देना है कि जब भी अगर डिस्काउंट जो मिलता है ना, ठीक है, डिस्काउंट जब भी मिलता है तो किस पे मिलता है, ये एमआरपी पर। एमआरपी पर डिस्काउंट मिलता है। डिस्काउंट किस पे मिलता है, एमआरपी पर। एमआरपी का मतलब होता है सूची मूल्य या अंकित मूल्य। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसका एमआरपी दिया गया क्या क्या क्वेश्चन में है, यानी कि एमआरपी दिया गया कितना, तो एमआरपी है एक हज़ार पचास रुपया, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है कि एक ग्राहक उसे दो क्रमवार डिस्काउंट देता है, यानी कि इसका जो है पहला जो डिस्काउंट है वो कितना है, तो पहला डिस्काउंट आपको दिया गया बीस परसेंट, दूसरा डिस्काउंट क्या होगा ये नहीं पता, यही आपको निकालना है। और लास्ट का जो सेलिंग प्राइस जो है वो कितना दिया गया, तो सात सौ जो है अंठानवे रुपया दिया गया। तो आपसे पूछा जा रहा है कि दूसरा जो डिस्काउंट होगा नहीं ये, ये कितना होगा ये आपको बताना है। तो देखिए आपको क्या दिया गया है, सबसे पहले जो है डिस्काउंट पहला एमआरपी दिया गया, एमआरपी कितना है एक हज़ार पचास, और इस पर जो डिस्काउंट दिया जाता है कितना, बीस परसेंट का डिस्काउंट। डिस्काउंट देने के बाद यहाँ पर जो आएगा और फिर यहाँ पर कितना परसेंट का डिस्काउंट देगा नहीं मालूम है, लेकिन यहाँ पर जो आपको दिया गया कितना सात सौ कितना ये अंठानवे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि अगर जो है एक हज़ार पचास पर अगर बीस परसेंट डिस्काउंट देगा तो कितना बेचेगा, अस्सी परसेंट, यानी एक हज़ार पचास क्या करना है, अस्सी परसेंट का मतलब चार बटा पाँच निकाल देना है। उसके बाद अगर इसको काटेंगे कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ दस, ठीक है। इसको अगर गुना करेंगे तो कितना होगा, जीरो चार और आठ, यानी कितना में बेचेगा ये आठ सौ चालीस रुपया में, यानी एक हज़ार पचास का जो सामान था ना बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो कितना बेचा ये आठ सौ कितना चालीस रुपया में। अब इस पर कुछ डिस्काउंट देता है, डिस्काउंट कितना देता है नहीं मालूम है, लेकिन कितना बेच रहा है सात सौ अंठानवे में। अगर इसको जो है अगर आठ सौ चालीस में से अगर आप जो है सात सौ अंठानवे अगर घटा लेंगे आपको पता चल जाएगा कितना डिस्काउंट दे रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे कितना हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, तेरह में से नौ गया तो चार हो जाएगा, यानी कितना बयालीस रुपये का डिस्काउंट दिया जा रहा है। कितने का डिस्काउंट है ये, बयालीस रुपया का। आप देखेंगे कि बयालीस रुपया का डिस्काउंट दिया जा रहा है। और आपको ये भी बताएं कि जितना रुपया का डिस्काउंट दिया जाता है कहाँ रखेंगे, उसको ऊपर रखेंगे। किससे डिस्काउंट दिया जाता है, तो आठ सौ चालीस से गुना क्या करना है, एक सौ कर देना है। ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया। अब बयालीस गुना कितना होता है चौरासी, दो से काट लेंगे कितना आ जाएगा पाँच, यानी कि इसका जो आंसर होगा कितना परसेंट, पाँच परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर जो है फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। देखिए क्वेश्चन नंबर बीस में क्या दिया गया, ये आपका जो है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है, ठीक है। ये किसका है, तो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से समझ सकते हैं और जो है बन जाएगा आपको। क्वेश्चन क्या है समझिए।
देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि एक बस जो है 42 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से किसी यात्रा को 15 घंटे में पूरा करता है, ठीक है। यानी कि एक बस जो है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा को 15 घंटा में पूरा करती है। उसी दूरी को अगर 12 घंटा में पूरा करनी है तो बस का चाल जो है कितना बढ़ाना पड़ेगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए आपको इस टाइप क्वेश्चन को बता चुके हैं कि इसका कॉन्सेप्ट भी समझा चुके हैं कि जब अगर यहाँ पे डिस्टेंस, क्योंकि डिस्टेंस का चर्चा नहीं है, ठीक है, डिस्टेंस अगर कांस्टेंट हो, ठीक है, अगर डिस्टेंस आपको बताए थे कि डिस्टेंस अगर कांस्टेंट होता है तो क्या होता है, उसका कॉन्सेप्ट आपको पहला पहला या दूसरा क्वेश्चन में आपको समझा चुके हैं, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन में दिया गया है कि एक बस जो बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा करने में कितना समय लगता है, यानी कि यानी कि स्टार्टिंग में इसका बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको जो है कितना समय लगता है, पंद्रह घंटा लगता है। लेकिन क्वेश्चन करा है कि अगर बारह घंटा में इसको तय करना है तो कितना स्पीड बढ़ाना पड़ेगा। तो आपको बता चुके हैं कि जब डिस्टेंस अगर कांस्टेंट होता है, डिस्टेंस अगर कांस्टेंट होता है तो स्पीड क्या होता है, इन्वर्स होता है किसका, टाइम का, ठीक है। स्पीड किसका इन्वर्स होता है, तो टाइम का इन्वर्स होता है। अगर हम टाइम का रेशियो देखें कितना आ जाएगा, तो तीन से काटेंगे तीन पच्चे पंद्रह और तीन चौका कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो अगर यहाँ पर देखते हैं कि अगर टाइम अगर का रेशियो पाँच अनुपात चार है तो स्पीड का रेशियो कितना हो जाएगा, तो चार अनुपात कितना हो जाएगा ये पाँच, क्योंकि ये क्या हो जाता है, इन्वर्स होता है। तो आप देखेंगे कि पंद्रह किलो पंद्रह घंटा लगता है कब, जब बहत्तर का स्पीड जाता है तो चार का मान कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। तो एक का मान कितना हो जाएगा, तो अठारह चौके बहत्तर अठारह किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। एक का मान कितना हो जाएगा, अठारह किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। तो अब क्वेश्चन कर रहा है कि अगर इसको बारह घंटा में पहुंचना है तो कितना स्पीड बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ देख रहे हैं पहले चार था, अब हो गया कितना, पाँच। चार से कितना हो गया पाँच, कितना बढ़ रहा है, एक बढ़ रहा है। और एक का मान क्वेश्चन में कितना दिया गया है, तो एक का मान क्वेश्चन में कितना है, तो अट्ठारह है। तो यानी कि इसका आंसर हो जाएगा कितना, ये अट्ठारह किलोमीटर जो है प्रति घंटा इसका क्या हो जाएगा, आंसर होगा। ऑप्शन नंबर जो सी इसका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये जो है क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। और आज क्लास में बस इतना ही हम रखते हैं, और अगला जो क्लास होगा डेमो नंबर थ्री, यानी क्लास डेमो जो है वो क्लास नंबर थ्री होगा, जिसमें हम क्वेश्चन इक्कीस से लेके आगे हम उसमें बात करेंगे।